इस प्रकार के सेंटेंसेस को इंग्लिश में कैसे कहेंगे? जैसे कि ये तो शुक्र है आपने उसकी मदद कर दी, ये तो शुक्र है वह यहाँ नहीं आया, ये तो शुक्र है वह रास्ते में ही मिल गया, ये तो शुक्र है मैंने उसे बताया ही नहीं। गाइज देखिए इन सभी सेंटेंसेस में एक चीज़ कॉमन है, वह है ये तो शुक्र है। ये तो शुक्र है इसे हम इंग्लिश में कहते हैं थैंकफुली। थैंकफुली। चलिए इस प्रकार के सेंटेंसेस को इंग्लिश में बोलने के लिए किस Structure का यूज किया जाता है देख लेते हैं। Structure में सबसे पहले आपको लिखना है थैंकफुली, इसके बाद आपको कामा का यूज करना है और इसके बाद आपको रिमेनिंग सेंटेंस का यूज करना है जो आप बोलना चाहते हैं। अब चलिए इस Structure को और बेहतर एग्जाम्पल्स के माध्यम से समझ लेते हैं। पहला एग्जाम्पल है, ये तो शुक्र है आपने उसकी मदद कर दी। इसे हम इंग्लिश में कहते हैं thankfully you help the him. Thankfully you help the him. Next sentence, ये तो शुक्र है वह यहाँ नहीं आया। इसे हम इंग्लिश में कहेंगे thankfully he didn't come here. Thankfully he didn't come here. Next sentence, ये तो शुक्र है वह रास्ते में ही मिल गया। इसे हम इंग्लिश में कहते हैं thankfully he met on the way. Thankfully he met on the way. Next sentence, ये तो शुक्र है मैंने उसे बताया ही नहीं। इसे हम इंग्लिश में कहेंगे thankfully I didn't tell him. Thankfully I didn't tell him. Next sentence, ये तो शुक्र है उसने मुझे पैसे दे दिए। इसे हम इंग्लिश में कहेंगे thankfully he gave me money. Thankfully he gave me money. Next sentence, ये तो शुक्र है उसने आपको पहचाना नहीं। इसे हम इंग्लिश में कहेंगे thankfully he didn't recognise you. Thankfully he didn't recognise you. Guys एक सेंटेंस आप सभी के लिए, ये तो शुक्र है उसने तुम्हें नहीं देखा। गाइज इस सेंटेंस को ट्रांसलेट कीजिए और इसका जो आंसर है आप कमेंट कीजिए। गाइज यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर अपने दोस्तों को यह वीडियो शेयर कर दीजिए। Thanks for watching, keep learning.